नाउ स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को देखिए, ये टू इक्वेशंस दिए आपको बोल रहा है find the value of m and n such that the pairoflinearequation have the infinitely number of infinite number of solution. So अगर आप देखोगे तो इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन का केस क्या होता है, A one by A two is equals to B one by B two is equals to C one by C two यहां से होता है। अब चेक कर लो, फर्स्ट इक्वेशन में एक्स का कोफिशिएंट क्या है, टू एम माइनस वन, यानी कि ए वन कितना हो गया, two m minus one by A one by A two. Second equation में एक्स का coefficient three, A one by A two is equals to B one by B two. B one क्या है, फर्स्ट इक्वेशन में एक्स का वाई का कोफिशिएंट थ्री और बी टू क्या है, सेकंड इक्वेशन में वाई का coefficient n minus one is equals to C one by C two. C one कितना है, माइनस फाइव और सी टू कितना, माइनस टू। इसमें कोई डाउट है बताइए, इसमें कोई डाउट है बताइए। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा बताओ। नेक्स्ट स्टेप में अगर आप देखोगे तो ये वाला आपका माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो फाइव बाई टू हो जाएगा ये, ठीक। अब आपको क्या करना है, देखो this ratio is equals to this ratio is equals to this. कहने का ये मतलब है, ध्यान से सुनिएगा, कि जो ये वाला पोर्शन है स्टार्टिंग वाला, ये भी किसके इक्वल है, फाइव बाई टू के इक्वल, यानी कि हम क्या कर सकते हैं भाई, तीनों इक्वल है ना, this upon this is equals to this upon this is equals to this upon this. तो ये वाला भी इसके इक्वल है और ये वाला भी, क्योंकि जो कांस्टेंट है फाइव बाई टू एक कांस्टेंट है, इसमें अननोन नहीं है, यहाँ एम अननोन है यहाँ एन अननोन है। तो पहले आप इसको इससे कनेक्ट करो, यानी कि two m minus one upon three को हम इक्वेट करेंगे किससे, फाइव अपॉन टू से, और यहां से एम की वैल्यू निकाल लेंगे, निकाल लीजिए, इसको ब्रैकेट में रखेंगे, ओके, और थ्री को पहले उधर भेजिए, तो two m minus one is equals to five by two और थ्री डिवाइड में तो उधर जाके मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहां से आ जाएगा आपके पास two m minus one is equals to five three जा फिफ्टीन और डिवाइडेड बाय टू। अब इसके बाद next two m minus one is equals to, yes, two m is equals to fifteen by two और माइनस वन उधर जाएगा तो प्लस वन, और इसको अगर आप सॉल्व करोगे so two m is equals to two into one two, fifteen plus two seventeen divided by two, या तक करना टू वन ज़ा two, fifteen plus two seventeen by two. अब ये टू मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड करेगा, so m is equals to seventeen by two तो पहले से ही था, और ये टू आके डिवाइड करके नीचे टू में मल्टीप्लाई, तो एम की वैल्यू आ गई सेवनटीन बाय फोर, ठीक है। और ठीक इसी तरीके से अब आप क्या करोगे, अब आप three upon n minus one को इसके इक्वल करोगे, ठीक, यानी कि नेक्स्ट आप करोगे three upon n minus one is equals to five by two, और यहां से आप एन की वैल्यू निकाल लो। सो, यहां से आ जाएगा आपके पास, ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। आप एक काम करो, taking reciprocal on both side, तो एन माइनस वन जैसे करना हो वैसे कर लो, मैं ऐसे कर रहा हूं।
समझे क्या किया? Taking reciprocal on both side, इधर भी इधर भी। अब ये थ्री डिवाइड उधर जाके मल्टीप्लाई, तो n minus one is equals to two by five into three, ये थ्री लिखा हुआ है, ठीक। तो यहां से हो जाएगा आपके पास n minus one is equals to two three जा सिक्स, सिक्स बाय फाइव, और यहां से हो जाएगा आपके पास n is equals to six by five और माइनस वन उधर जाके प्लस, तो यहां से n is equals to six plus five into one five upon में फाइव, और n की वैल्यू आ गई इलेवन बाय फाइव। तो इस तरीके से बच्चों n की वैल्यू आपकी इलेवन बाय फाइव और m की वैल्यू आपकी सेवनटीन बाय फोर है। इस तरीके से हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ओके, कोई डाउट है बताइए, कर लीजिए और जाइए।